नमस्कार खबर 24 एक्स्प्रेस देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का भारत में हार्ट अटेक के मामले रुक नहीं रहे हैं बलकि तेजी से बढ़ रहे हैं नाचते गाते खुशी मनाते जूमते हुए चलते हुए बैठे हुए कभी भी हार्ट अटेक आ जाता है पहले अधिकतर साथ साल से जादा के उम्रबालों में अधिक समस्या होती थी लेकिन आजकल तो 19-20 सालों के युवाओं में भी हार्ट अटेक के केसिस देखे जा रहे हैं ऐसा ही मामला उत्तर प्रदेश के अम्रुहां ने सुनने को आया जहां हार्ट अटेक से मौत का अलग ही मामला सामने आया यहां पर तीन लोगों की मौत हार्ट अटेक से हो गई दरसल दो अलग अलग घटनाओं में तीन लोगों की मौत का मामला सामने आया है सबसे पहले एक दुलहन की मौत हार्ट अटेक से हुई इसके बाद परिशान बुआ को हार्ट अटेक आया और उनकी भी मौत हो गई तीसरी मौत का मामला एक दूसरी शादी समारों में आया जहां बग्गी चराने वाले चौला की मौत हाथ अटेक से हुई है तीनों हाथ अटेक की घटनाओं को लेकर अब चर्चाग गरमा गई है देखते ही देखते हो रही मौतों ने हर किसी को हैरान परिशान करके रख दिया है अमरोहा में एक ही परिवार में दिल का दौरा पढ़ने से दो लोगों की मौत हो गई है शादी से पहले दुलहन की अचानक मौत होने से परिवार गम में टूप गया बुआ इस सद में को बरदाश देने कर पाई उनको भी दिल का दोरा पड़ा जिसमें उनकी भी जान चली गए बड़ी वेगम सराय अलाके से हम मामनों सामने आया है अलाके कि यासीन की 20 वर्शी बेटी फरहीन की शादी तै थी एक माह बाद शादी होनी थी दिली में रिष्टा तै हुआ था फरहीन की पहले ही सगाई हो चुकी थी घर में शादी की तैयारिया चल रही थी गुरुआ और को फरहीन धर में काम कर रही थी उसी दरा नचानक उसी तब्याद बिकड़ गई उसे सीने में दर दुआ और वो बेहोश हो गई परिवार वाले फरहीन को लेकर अस्पताल गए डॉक्टरों ने उसी मृत घुशित कर दिया परिवार और आसपास की लोग काफी दुखी हो गए फरीन की मौत ने परिवार पर दुखो का पहार दोड़ दिया फस्पर वर्शी बुआ फूल बीज को जैसे ही घटना की जानकारी वहार खुद को संभाल नहीं पाई उन्हें भी हार्ट अटेक आया परिवार के लोग उन्हें भी लेकर अस्पिटल पहुँचते ही उनकी भी मौत हो गई डॉक्टरों ने मौत का कारण दिल का दौरा पढ़ना बताया है लेने में देखत होने लगी हस्पिताल ले चाहे गया वहां उसकी मात हो गई यह खबर आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर दे साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना वा खबर को जादा से जादा शेयर करना ना भूले धन्यवार